Hello everyone, I am come back with a new topic जिसका नाम है internal organs. हमारी बॉडी बहुत सारे ऑर्गन्स से बनी हुई है। कुछ तो ऑर्गन्स ऐसे होते हैं जो हमें दिखाई देते हैं, यानी कि एक्सटर्नल ऑर्गन्स। हमारी आईज, ईयर, नोज, हमारी स्किन, वो हमें दिखाई देती है। लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गन्स भी होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते, वो हमारी बॉडी के अंदर, अंदर होते हैं, internal organs होते हैं और हमारी जो बोन्स है उन्हें सेफ रखती है। आज हम उन्हीं internal organs के बारे में पढ़ेंगे। इस पिक्चर को ध्यान से देखिए, ये क्या है? हड्डियों का ढांचा या कंकाल? जी हाँ, ये ह्यूमन कंकाल है, स्केलेटन है, जो कि हमारी हड्डियों से बना हुआ है। इसकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होगी स्केलेटन। स्केलेटन क्या होगी? स्केलेटन। हमारी ह्यूमन बॉडी में टोटल दो सौ छः, टू हंड्रेड सिक्स बोन्स होती है और वो बोन्स मिलकर एक फ्रेमवर्क बनाती है, यानी कि एक ढांचा बनाती है जिसे हम स्केलेटन कहते हैं। फ्रेमवर्क ऑफ बोन्स, हड्डियों का ढांचा। हमारी जो हड्डियां हैं वो एक ढांचा बनाती है और यही ढांचा हमारी बॉडी की मूवमेंट में हमारी हेल्प करता है, यानी कि हमारी बॉडी को हिलता डुलाता है। The skin, muscles and bones work together to help the body move. जो हमारी स्किन होती है, हमारी मसल्स होती है और बोन्स, वो सब मिलकर हमारी बॉडी की मूवमेंट में हेल्प करती है। हमारे internal organs में ब्रेन, लंग्स, स्टमक, हार्ट और भी बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं। इस वीडियो में हम ब्रेन्स, लंग्स, स्टमक और हार्ट के बारे में पढ़ेंगे, उनके फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। ब्रेन, हमारा जो ब्रेन है वो हेल्प करता है हमारी थिंकिंग में, यानी कि ब्रेन का मेन फंक्शन है वो है थिंकिंग प्रोसेस, यानी कि सोचने में हमारी हेल्प करना। The brain is located inside our head. जो हमारा ब्रेन होता है वो हमारी हेड, हमारे सर के अंदर होता है। It help us to think, और ये हमारी सोचने में मदद करता है। The brain controls the whole body. जो हमारा ब्रेन होता है उसका कंट्रोल हमारी पूरी बॉडी पर होता है। It store all the information collected by our sense organs. हमारी जो सेंस ऑर्गन्स जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं हमारा ब्रेन उन्हें स्टोर कर लेता है और जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो हमारा ब्रेन हेल्प भी करता है उन चीज़ों को पहचानने में, उनको हमारी जानने में। सो ये था हमारा, अ, ब्रेन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और हमारी पूरी बॉडी पर उसका कंट्रोल होता है।
नेक्स्ट इंटरनल ऑर्गन है हमारा लंग्स। जो हमारे लंग्स होते हैं वो हमारी ब्रीदिंग में हेल्प करते हैं, हमारी सांस लेने में हेल्प करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जीने के लिए सांस लेना हमारा बहुत ज़रूरी है। We have two lungs inside, located inside our chest. हमारे दो लंग्स होते हैं जो कि हमारी uh, जो चेस्ट है, हमारी जो छाती है उसके अंदर होते हैं। They help us in breathing, जो हमारी सांस लेने में हेल्प करते हैं। सो, uh, जब भी हम कभी सांस लेते हैं हवा में, सो, जब हम ब्रीद इन कर रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो जो हमारे लंग्स होते हैं वो फैल जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं साइज में। और जब हम ब्रीद आउट करते हैं यानी कि सांस बाहर की तरफ छोड़ते हैं, तो जो हमारे लंग्स हैं, हमारे जो फेफड़े हैं वो सिकुड़ जाते हैं, यानी कि उनका जो साइज़ है वो घट जाता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ओ टू ऑक्सीजन हमारे जीने के लिए बहुत ज़रूरी है। सो जो हमारे लंग्स है वो हमारी हेल्प करते हैं ओ टू को ग्रहण करने में और सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड को हमारे लंग्स बाहर निकालने में यानी कि उसको आउट करने में हमारी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट इंटरनल ऑर्गन है हमारा हार्ट। हमारा हार्ट जो है वो ब्लड को पंप करता है, यानी कि उसको शरीर के बाकी हिस्सों तक पहुंचाने का काम करता है और सिर्फ पहुंचाता ही नहीं है बल्कि हमारे ब्लड को प्यूरिफाई भी करता है, उसको शुद्ध करता है। Our heart is made up of muscles. जो हमारा हार्ट है वो मसल से बना हुआ है। हमारा जो हार्ट है वो हमारे दोनों जो चेस्ट होते हैं उसके अंदर होता है और हमारा हार्ट बॉडी के हर पार्ट तक, हर हिस्से तक ब्लड को पहुंचाता है, यानी कि ट्रांसफ़र करता है। In one minute our heart beats about seventy to seventy five times. हमारा जो दिल है वो एक मिनट में सत्तर से पिचहत्तर बार धड़कता है। जब अगर हमारा हार्ट बंद हो जाए धड़कना तो शायद हमारी लाइफ भी ना रहे। इसलिए हमारा जो हार्ट है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारा जो नेक्स्ट इंटरनल ऑर्गन है वो है हमारा स्टमक। देखिए, जो भी हम कुछ खाते हैं या पीते हैं वो हमारे माउथ के द्वारा हमारी फूड पाइप से होके हमारे स्टमक में जाता है और हमारा स्टमक क्या करता है, हमारे खाने को हमारी जो इंटेस्टाइन होती है उनके पास भेज देता है। हमारा जो स्टमक होता है वो एक सेक लाइक मस्कुलर ऑर्गन है, यानी कि मसल से बना है हमारा स्टमक। हमारा जो स्टमक होता है वो हमारी चेस्ट जो होती है उसके नीचे होता है, प्रेजेंट बिलो द चेस्ट होता है। सो, इस तरीके से जो हमारा स्टमक है वो हमारी हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है और जो खाना हम खाते हैं उससे हमें एनर्जी मिलती है और यही एनर्जी हमारी बॉडी की मूवमेंट में हमारी हेल्प करती है।
सो, जो हमारा ब्रेन है वो हमारी थिंकिंग में हेल्प करता है। हमारा स्टमक जो है हमारा फूड को डाइजेस्ट करने का काम करता है। हमारा हार्ट ब्लड को पंपिंग का काम करता है, यानी कि पूरी बॉडी तक पहुंचाने का काम करता है। हमारे जो लंग्स है वो हमारी ब्रीथिंग का काम करते हैं, यानी कि हमारी सांस लेने में हमारी हेल्प करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और हिट द बेल आइकन ताकि आपको सारे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।